हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे वेलकम बैक टू ऐस क्रेटे गुरूप आज मैं आपको सखाने जा रहा हूं दोस्तों लिमिट कमांड के बारे में तो हमें ओटो के अंदर लिमिट कमांड का क्यों यूज करना होता दोस्तों वह इसलिए क्योंकि हमारी जो ओटो कैट में ड्रोइंग सीट होती है उसका साइज अन्लिमिटीड होता है ओके फ्रेंड्स तो फॉर एक्जंबल जैसे मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर एक ट्राइंग ओपन की हुए मैंने जैसे आप देख रहो हूं यहाँ पर आपके सामने ब्लू बोक्स में तो इसके अंदर जैसे आप देख रहो हूं इसकी जो हाइट है वह एंडर सेंटि यह है दोस्तों वह लगबग मिनिम्मम हेंडर विर्थ और हेंडर हैट सी होती है अब जैसे कि मुझे माल लिया दोस्तों एक लाइन ड्रो करनी है और वह करनी है 0.05 की तो एक लाइन ड्रा करता हूं 0.05 की और escape करता हूं friends तो जैसे आप देख रहो हूं यहाँ पर वह लाइ यह थे तो मैंने इसके हिसाब से ड्रोइंग लिमिट सेट कर दी और जैसे कि मुझे अगर ड्रोइंग छोटी बनानी है जैसे 0.05 के हिसाब से तो मैं उसी हिसाब से हम मेरे ड्रोइंग की लिमिट सेट करूं और यह बहुत ज़्यादा जरूरी है friends अधरवाइस जैसे पर 10,000 एंटर कर दिया friends पर escape करता हूं जैसे आप देख रहोगे यह लाइन मेरे जो ड्रोइंग एरिया है उससे भी बार चली गया वो किसले दोस्तों क्योंगी हम मैंने लिमिट ही मैंने इस ड्रोइंग के साब से सेट कर रखिए ओके friends तो हमारी लिमिट्स कमांड जो है वो बहुत ही इंपोर्टेंट है इसी वज़से है तो friends हम हमारी ड्रोइंग लिमिट को कैसे सेट करते हैं चलो देखते हैं तो सबसे बेले जैसे आप देख रहोगे यहाँ पर कमांड प्रमोट है हमारे पास दो मैंतर है या तो चाह यहाँ लिए है है और एंटर करेंगे तो उसके बास जब हम लिमिट कमांड एंटर करते हैं तो हमसे यह पूछता है कि स्पेस वाजोय लौर लेफट गौर ऐसे यह यहाँ पर भी पूछत रहा है जैसे स्पेसिवाज लोट लेफट कोर्णर और यहाँ पर जो 0.00,0 यह दि यहां पर पूसरा कि लोवर लेफ्ट कॉर्नर स्पेसिवाई करो तो यह लोवर लेफ्ट कॉर्णर कॉन सा फ्रेंड्स यह हमारा यहां पर बोटम की तरफ कॉर्णर में जो हमारे UCS आइकन के पास में है ओके फ्रेंड्स तो हम यहां पर हम इसा वैल्यू क्या देते हैं जीरो और फिर कॉमा जीरो फिर एंटर फिर हम से क्या पूसरा है यह पूसरा है अपर राइट कॉनर तो हमारा अपर राइट कॉनर कॉन सा हुआ हमारा अपर राइट कॉनर हुआ यहां पर उपर की तरफ व्यो तो हम यहाँ पर जो width है जैसे हमें चाहिए 200 तो x में क्या डाल देंगे 200 50 cm उपर नीचे डाल सकते हैं friends कॉमा और जो height है वो माल लिया हमें चाहिए 150 और फिर क्या करें है enter enter करते ही हमारी command तो okay हो गई है लग चुकिए है इस drawing के पर बट अभी जो हमारा default जो area है वो पहले वाला है तो इसको बिलकुछ set करने के लिए हम क्या करेंगे that enter करेंगे जूम के लिए use होता है जैड फिर enter और फिर हम क्या करेंगे A type करेंगे एक करके फिर enter करेंगे यह Z plus A command होती है जूम ओल की तो जो हमने जो लिमिट सेट की थी यह वैसे ही उस एरी के हिसाब से हमारे ड्रॉइंग की जो सीट है अर्जेस्ट कर देगी हमारे स्क्रीन के उपर जैसे कि मैं दिखाता हूँ यहां पर जैसे लाइन ड्रा करता हूँ एक उपर से नीचे तक जैसे मैंने 150 के 251 लिए है मगर हमने तो दी थी 251 यह डिफ्रेंस इसलिए दिखा रहा है दोस्तों क्योंकि हमारी जो LCD होती है उसका स्क्रीन रिजूलेशन अलग लग होता है कईयों की विर्थ अलग होती है जैसे मेरा लैप्टोप है तो इसकी विर्थ अलग है और कई LCD छोटी होती है तो चाहिए थी 140 की लाइन चाहिए एंटर करेंगे एसकेप करेंगे जैसे यह यहाँ पर स्टार्टर और एंडिंग यहाँ पर है ओके फ्रेंड्स तो हमें इस तरह से हमारी लिमिट्स कमांड को सेट कर सकते हैं हमारी ड्रोइंग के अंतर और यह बहुत ही ज्यादा अंतर ड्रोव हुई है और सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट क्या है अकरका है अगर हमारी लिमिट्स करते हैं और करते हैं कोई भी लाइन ड्राकी और फिर जूमा कर दिया बइच अर फिर वह मैं वो लाइन मिल नहीं रहे तो हम्राइक्ट क्या करेंगे? Z space A space तो यह हमारा जो drawing area वो display कर देगा और वो जो हमने ड्रा की यह line वो automatically show हो जाएगी हमारे drawing के उपर ओके friends, I hope आपको यह video समझ में आई होगी Thank you for watching my video और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलें ओके friends Bye Bye, Ta Ta, Take Care Bye और वीडियो को like जरूर करें Bye Bye, Ta Ta